तो देखिए हमारे कीतना ज्याद चूरा और और इधर से डोंडू यह दै यह दे आई आओ यह दो जाई आपर चाचाहरे के घर मा असा पना घुसर गई से सब्सक्राइब करें और हमारे गाओं का हाला देखिए कैसे है क्योंकि बारिस का सीजन है तो पूरा च्खला कांदो हो जाता है हर गाओं में ऐसे चाहे कितना भी अच्छा रोड क्यूंना हो झाल्डब आ ऐसे खिला गाओं के चाहे हो एखिअर परा एकटो धिएक पां भीनष्टीं गांटू तो देखिए हमारे कितना जादा चूरा और इधर से ढूंडू और यह देखिए और यह दोंडू टप को पकड़ा हुआ है हाथ में क्योंकि हम लोगों कवरिंक दीवाल एक ही है तो वह पूरा बैरा है और यहां कितना सारा पानी भणा हुआ है जिसको मैं निकाल कर फेक रहे हु और इस यहां पहलु रहे हैं यहां पांदा कर रहे हैं यहां से पर नीचे आए चूरा का हालात देखिए भ muss काम नहीं ही है थोड़ी देख सथया नहीं की देखो नहीं है मैं नश्aimerेमाप पूरतो जल्दी बार आगी ला बार कुछा यह देखो भाई हमारा घर के हालात पूरा कच्चा कच्चा हो गया और यहां तो देखिए पूरा गली का पानी अंदर आ गया था यह अभी पूरा शापकी हूँ मैं आज की बारिस तो देखिए पूरा डोली में पूरा फुल पानी भर गया है हलाकि थरह भी बड़ा बड़ा नहीं हुआ है कि थरह लगाना स्टार्ट कर दें रोपा लगाना और देखो पानी पूरा डोली में पानी भर गया है और इतनी तेज बारिस होने के बाद धूब भी निकल रही है हद है हमारे गाओं में इतनी तेज बारिस हुई है इतनी तेज बारिस होई कि हमारा पूरा घर डूब गया पानी से आज मैं पूरा सफाई करते करते पूरा पानी थेकते तंगे वाँ दोण्डू और मैं अतना पानी फ्यकाई अतना पानी फ्यकाई पूरा और अम्मा देख करन जिद गया रही शेए अब भी आई शेए अभी अब ढ़ा ना पूरा फिज गया शेए और यह पानी लला जो नहीं लगा नहीं देखा पानी अतना गिर्या के बाद धूप नि सब्सक्राइब करें अब करी का गई से समझ मां नहीं आए क्योंकि वाना एकांत जगह देख के फिर शांती मनी कलिता दिकत हो जाई भाई और फिर काई सापर कथरे काई सापर अशाडिया सापर पाउरिया ढोंडा हाना कथ है तूट गई सता टूट गई सता काईन हो थे आइसने साइगो देख तोर था वा ले जास के पास वाफ देख कर मूड लदर ले तूट गए रही ना तब मैंदेशने ओखर मूड ला एक रहे तो नहीं है यह जैसे ही साम होती है ना वैसे जो चकोड़ा पान के जो पत्ते होते हैं वो एकदम सुकुर के ऐसे सो जाते हैं हम इसको जगा करके ऐसे खा लेते हैं तो दोस्तों देखिए हमारे गाओं में आज इतनी बारिस हुई है ना कि गाओं घरों में इतनी ज़्यादा प्रॉब्लम्स होने लगते हैं कि हम आपको बया नहीं कर सकते आप लोगों ने देख ही होगा कि हम लोग ढोंडू और मैं क इस तरह से कितना सारा पानी को फेके हैं एक दम पूरा घर हम लोग भीग जाता है पता नहीं कब बनेगा कब कंप्लीट होगा तो कब अच्छे से रहेंगे हम लोग अभी ती फिलहाल इसी तरह से हमारी जो है जीवन गुजर रही है देखो आगे क्या होता है और सावन लग और से अचानक लगतार बारिश हो गई है इसके वजह से इसान लोगों को मौकर नहीं मिला थोड़ी सी समय उता है तो भाई करने के ले जाते हैं ब्रव्लम होती है या नहीं जरूर् बताना आप लोग कमेंट करके की आफ्षास भूल तो दोस्तों देखिए गाउं घरों में अक्सर बारिस हो कि मौसम में ऐसे साप निकलते रहते हैं तो ऐसे सतरक्ता बनाया रखे साप सफाई का ध्यान दे और ज़्यादा जहां पे समान बगेरे हो कुड़ा करकट उन पर ध्यान दे क्योंकि और देखो साप को खाने के लिए कुट्टा वहाँ पे आ गये हैं धोंडू चाचा लोग मिल करके मारे हैं अशाड़ीय साफ भाई मरे अधिन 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 नहीं भाई अचानक वह रात के कहां न कहां नी करके के खर घर घुसर जाती इसका चुपत नहीं चलती सबसे ज़्यादा ढूंडू है हमारी से या न वोला कात्ते के भागवार फाइनली वह साप निकल गया तो डर हमारा समाथ हो गया नहीं तो हमें हमें डर बना रहता रात के सपने यह योखार बगरें चीनदारी से चलो हमार वीडियो को लाइक कमेंट सेर जरूर करें चैनल को सबस्क्राइब जरूर कर देख